हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है आज हम बनाएंगे मटन हांडी आईए देखते कैसे बनाते हैं सबसे पहले गरम मसाली ड्राय रोस्ट कर लेते हैं लॉंग इलाइची दालची नीश सूखी मेर्थ तेजपत्ता जीरा सौफ मेथी सारे गरम मसालों के एक साथ हम ड्राय रोस्ट कर लेंगे फिर हमें इनको पांस से दस मिनट फ्राय करके निकाल के थंडा करके ग्राइंड कर लेना फिर एक पॉडर बना के साइट में रख लेंगे फिर मतन में मिलाएंगे गार्लीक जिंजर एक प्यास का पेस्ट नमक स्वाद अनुसार शुगर लाल मिर्च पॉडर धनिया पॉडर हल्री पॉडर बारिक कटे हुए प्यास और सर्सो का तेल इन सबी चीजों का अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मैरिनेट करके इसे हम आदे घंटे छोड़ देंगे कवर करके तब तक हांडी में हम गरम कर लेंगे हांडी को और इसमें डालेंगे सर्सो का तेल ये मतन में सर्सो की तेल में ही पूरा बनाऊंगी तेल थोड़ा से जाधा र पास से दस मिनट आलू को फ्राय कर लेंगे, फिर से हम साइड में रख लेंगे, बेंगॉली स्टाइल में ये करी है, तो बेंगॉली स्टाइल में हम आलू का यूज करते हैं, आलू को फ्राय कर लेंगे अच्छे से, आलू अल्मूस्ट फ्राय हो गया है, अब हम इने निकाल लित्ते प्लेट में निकाल के साइड में रख देंगे आलू को 30% कोप करेंगे जादा ने क्योंकि ये फिर मटन के साथ गल जाएगा फिर उसी तेल में हम डालेंगे जीरा जीरा थोड़ा सा हम तड़कने देंगे इसके बाद हम डालेंगे बारी कटे हुए दो प्याज बड़े साइस की प्याज है मीडियम हो तो आप तीन दीजेगा और हरी मिर्च इनको अच्छे से हम फ्राइ कर लेते है इसे हम पिंक कलर होते तक फ्राइ करेंगे देखी अच्छे से फ्राइ हो गया है पिंक पिंक होने लगए इनका कलर चेंज इस स्टेज पे हम डालेंगे बच्चा हुआ गार्लिक पेस्ट एक चमच एक चमच मैरीनेशन में डाला था एक चमच हम अपने ग्रेवी में डालेंगे एक चमच अद्रक का पेस्ट इनको देखी अल्मोस्ट फ्राइ हो गया है अब इसमें डालेंगे सुखे मैस वाले हल्री पॉर्डर धनिया पॉर्डर और मिर्च नहीं डाल रही मैं अभी क्योंकि मिर्च हमने अल्रेडी मैरीनेशन में डाला था पर आप जादा खाते हो तो आप थोड़ा और डाल सकते हैं हम डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पॉडर जिसे कलर अच्छा है मटन में फिर इने भी हम अच्छे से फ्राय कर लेंगे सारे मसाले जब सारे मसाले अच्छे से फ्राय हो जाएंगे इनकी खुश्बू आने लगेगी तब हम इसमें डालेंगे अपने मेरिनेट किये हुए मटन फिर मटन को इसमें हम पास से 10 मिनट फ्राइ कर लेंगे उसके बाद हम डालेंगे दही पानी जब मटन में से सोक हो जाएगा फिर जब मटन में से एक कब दही दही के साथ फिर हम इसे अच्छे से फ्राइ करेंगे मतन जितना अच्छा फ्राई होता है उसका टेस्ट उतना ही अच्छा आता है इस मतन को मैंने 15-20 मिनट फ्राई किया था दही डालने से इसमें से पानी रिलीज हुआ था उसे फिर हम ट्राई कर लेंगे इसे थोड़ा दिर और कुक कर लेंगे बीच से 25 मिनिट फ्राइ कर लेंगे फिर दीकिस में से तेल रिलीज होने लगा इस स्टेज पे हम डालेंगे पानी मैं यहाँ पे दो ग्लास के करीब पानी डाली हूँ इनको अच्छे से मिक्स करके इसे थोड़ा चला के इसमें हम अपने ग्राइंड की हुए गरम मसाली भी आइड करेंगे फिर इसमें हम फ्राइ की हुए आलू आइड कर देंगे और इसे कवर करके हम छोड़ देंगे बीच बीच में स्टर करेंगे ये कुक हो जाएगा और 10 मिनट लगेंगे फिर धन्या डालके हम इसे गरम गरम सर्फ करेंगे तेयार है हमारा मटन हंडी एक बार आप भी ट्राइ कीजेगा बहुत अच्छा लगेगा आपको भी इसका मैं ग्रेवी थोड़ा सा ड्राइ करके इसे सर्फ करूंगी गरम गरम चावल के साथ रोटी या नान के साथ भी सर्फ कर सकते हैं ऐसे और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को किजिए सबस्क्राइब और करें लिए बेल आइकन प्रेस तर्व प्रेक्स पूचिव सबस्क्राइब और कर दोड़िए नाम प्रेवी थोड़िए प्रेक्स झाल बाल्स एखकते हैं